साधक के मन में सब बातें, कई लोग हमारे साथ जो साधना कर, कर रहे हैं विगत चार पांच महीनों से, ये बात मैं उनको भी कह दूं कि आप लोगों ने बहुत साधनाएं की, हो सकता है कई लोगों की मनोकामना पूर्ण होने में थोड़ा विलंब हो रहा हो। नेगेटिव मत होना प्यारे, नकारात्मक हो, मत होना। ऐसे में भगवान के ऊपर और भरोसा करो। हमने भाव से किया है, मालिक सुनेंगे जरूर। कई लोगों को तत्क्षण फल मिल गया। भगवान भी तो देखते हैं ना कि किसकी फाइल अर्जेंट है, बहुत बहुत ज्यादा किसको जरूरत है, भगवान उस फाइल को पहले निकालते हैं। जो लोग साधना कर रहे हैं, अभी हम लोगों ने सतचंडी महायज्ञ किया था इसे हरिद्वार में, यहाँ बहुत सुंदर यज्ञशाला बनाकर, और उसके पहले हम लोगों ने शिव जी की आराधना की, द्वादश ज्योतिर्लिंग का पार्थिव निर्माण और उनका महाअभिषेक। और कल जो हम लोग साधना करने जा रहे हैं उसको ध्यान से सुने, पंचमुखी हनुमान जी महाराज की उपासना बहुत जबरदस्त साधना है ये, और बहुत पावरफुल साधना है ये पंचमुखी हनुमान जी का। गुजरात में भी अपना एक आश्रम है और उसमें जो मंदिर है वो पंचमुखी हनुमान दादा का ही है। अहमदाबाद, अहमदाबाद के पास अपना एक आश्रम है, गुरुदेव का आश्रम, उसकी जो गद्दी है गुरुदेव ने मुझे दिया है, पंचमुखी हनुमान दादा। तो पंचमुखी हनुमान जी के जो साधना है खासकर ऐसे युवान बच्चों के लिए है। देखो, बच्चों को धर्म देने की हमारी पहली प्राथमिकता होनी चाहिए। मैं देश के तमाम माता पिताओं को मैं प्रार्थना करूं कि अपने बच्चों को केवल धन देते रहोगे ना तो तुम अच्छे माता पिता नहीं हो। बच्चों को धर्म भी दो, धार्मिक रूप से भी उनको तुम संबल प्रदान करो। कई लोग सोचते हैं कि चलो ऐसा कमा कर रख दूं तो हमारे लाल को कोई तकलीफ ना हो, बच्चे को तकलीफ ना हो। अरे प्यारे, धर्म भी ऐसी पूंजी उनको दे दो कि जीवन में कभी उनके ऐसी कोई समस्या न आ जाए जो देवी आपदा हो, जो आकस्मिक घटनाएं घट जाती है। इसलिए उससे बचाने का कार्य अध्यात्म करता है, धर्म करता है। बाढ़ही पुत्र पिता के धर्मे, माता पिता का जो धर्म होता है ना, जो साधना होती है, उसके कारण बच्चे आगे बढ़ते हैं।
ऐसे माता पिता अपने बच्चों के शत्रु होते हैं जो धर्म की नहीं सोचते हैं, केवल धन की सोचते हैं। इसलिए पूरे भारत को मेरी प्रार्थना है, कल की जो साधना है, तमाम माताओं को मेरी प्रार्थना है, युवान बच्चों के लिए, खासकर जो 20 के ऊपर वाले बच्चे हैं, 18 वर्ष के ऊपर वाले जो बच्चे हैं, ऐसे बच्चों के लिए, क्योंकि हनुमान जी युवान हैं, युवान हैं, एक युवक हैं हनुमान जी, और ऐसे युवान हैं जिसकी युवानी कभी क्षीण नहीं होती। अजर अमर गुण निधि सुत हो, ऐसे अजर हैं हनुमान जी। तो ऐसे हनुमान जी महाराज की उपासना कल जो हम लोग करने जा रहे हैं पंचमुखी हनुमान जी का, उसमें युवान बच्चों के भविष्य के लिए कि उनके जीवन में, क्योंकि अब युवक हो गए हैं ना, तो अब उनकी जिम्मेदारी संभालने का समय आ रहा है, तो उनके जीवन में कोई परेशानी ना हो, उनके जीवन का जो लक्ष्य है उनको प्राप्त हो, और हमारे युवान बच्चों को, युवकों को किसी प्रकार का कोई संकट न आए। संकट से हनुमान छुड़ावे। भगवान राम लंका के युद्ध मैदान में जिस वक्त अहिरावण भगवान का अपहरण करके ले गया, सुन लो ये पंचमुखी हनुमान जी कब बने थे, वो घटना भी मैं आपको बताऊं। भगवान राम विभीषण के चेतावनी के बाद भी लीला कर देते हैं, अहिरावण लेकर चुरा कर लेकर गया। तो विभीषण ने हनुमान जी को बताया कि महाराज, हमारा दो भाई अहिरावण महिरावण, ये दोनों पातालपुरी में रहते हैं और वही दोनों राम लक्ष्मण को उठाकर ले गए हैं। महाराज उनसे बचाना बड़ा दुस्तर कार्य है। हनुमान जी ने कहा कि जब संजीवनी लेकर आया, इसमें नहीं डरा तो ये तो छोटा सा कार्य है। हनुमान जी गए, तमाम असुरों को मारते हुए प्रवेश करते हैं। तब देवी जी को जाकर, देवी माँ के सामने बलि चढ़ाना चाहता है अहिरावण भगवान राम लक्ष्मण को। तो हनुमान जी ने माँ को प्रणाम करके पूछा कि माँ, क्या आप सच में प्रभु की बलि चाहती हैं? माँ ने कहा, मैं तो इस अहिरावण की बलि चाहती हूँ। तो हनुमान जी ने कहा, तो माँ मुझे बताओ कैसे संभव है? तो माँ ने स्वयं हनुमान जी को कहा कि एक साथ यहां पांच दिशाओं में अहिरावण ने पांच दीपक जला रखे हैं और शर्त यह है कि एक साथ यदि वो पांचों दीपक बुझ जाएं तभी अहिरावण मारा जा सकता है।
अब हनुमान जी के लिए कौन सा, कौन सो काज कठिन जग माही, जो नहीं हो तात तुम पाही। ऐसा कौन सा कार्य है जो हमारे हनुमान दादा से नहीं होता। हनुमान जी ने उसी वक्त पंचमुखी रूप, रूप बनाया। बोलिए पंचमुखी हनुमान जी महाराज की। पांच मुख से हनुमान जी प्रकट हुए और पांचों मुखों से फूंक लगाई, पांचों दीपक बुझ गए। तब से श्री हनुमान जी महाराज पंचमुखी हुए। और बाद में उन अहिरावण की बलि चढ़ाने के बाद इतने सारे प्रसाद थे ना, हनुमान जी ने सोचा कि वहां युद्ध मैदान में इतना भोजन तो मिलने वाला है नहीं, हाँ यहां ही जितना हो खा लो। और सोचा एक मुख रहेगा तो इतनी जल्दी खा नहीं पाऊंगा। तब हनुमान जी ने पांचों मुखों में भोग लगाना शुरू किया। तब से हनुमान जी पंचमुखी हुए।